इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं बजाज के CT 110 CC में यह 110 CC में फिलाली में लूंच हुई है आगे से देखने पर फ्रंट लूक ऐसा है और आज इस वीडियो में बताऊंगा किसमें नहीं क्या चेंजिस हुई है CT 110 से जो CT 110 थी उसमें यह बीच में नहीं आती थी सपोर्टिंग रोड इसमें सपोर्टिंग रोड आई आ रहे है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसकी 10 लीटर है उसी कम थी और यह जो रबर टाइब में है ताकि कर्मियो में इस्टेबल रहे नाम से पैर लग जाए यह उसके लिए यह चेंज है थोड़ा और इंजन में खास कुछ चेंज नहीं बस दस सी सी बढ़ा जी गई है जो एक सोट दस सीसी हो गई है वगए वाइक का थोड़ा वेट बढ़ा है जो बोडी है फोड़ी सी बढ़ा देने बल की करते गई हुरकी सी 10 यह 15 परसेंट बोडी बढ़ी है वहीज का क्लार चैंज है थोड़ा से और जो यह भी डबल शीवीडी बोलता है कॉमबर बेक डिस्त्रिबिशन मतलब कि एक बिरेक लगा दोनों लगए एंटी सकड़ कर सकेट नहीं होगी कहीं कैसी रोड कर डोदफेस के नियुक अगर ब्रेकिंग एक तम से ब्रेकिंग होगी तो पिज़ बाई किसके नहीं होगी और तो इसमें कुछ खास चेंज नहीं है जो कंपनी ने क्लेम क्या है इसका माइलेज 90 के असपास का 80 प्लस माइलेज कंपनी क्लेम करते हैं पर फिर भी यह 17 प्लस ही देती है 70 प्लस और जो स्टोप स्पीड है यह अचीव कर लेती है है इसली 80 85 90 फिर जादर तो भागानी वेकार है इसका इंजन भी वैसी 110 चीश है भागाने को तो 95 तक चली जाएगी पर बेकार है वागानी कि उभी स्टोप स्पीड वगयरा टौप इसकी टॉप स्पीड वगयरा और कि मैलेज अगली वीडियों बात करेंगे और इसकी फस्ट शर्वीष है वो पांच सबसाट्स की बीच में थी वहांने करवा ली है साड़ी 700 पे करवाई थी और व्लों से सब्सक्राइब अगली वीडियो में बात करेंगे एक बार हम इस वी बाइक का और भी दिखा देते हैं आपको कि इस साइड से देखने पर ऐसी है और तो कुछ खास चेंज नहीं बस थोड़े कोस्मेटिक चेंज के साथ इव बाइक अपडेट की जोगी है इस बाइक का चो एक सोरूम है देली के साब से 44,000 एक सोरूम देली में और और कोई सिटी है उसका हर सिटी का अलग अलग होता है और अगर आप इस बाइक को लेना चाहते हैं तो माइलेज के लिए बाइक बहुत अच्छी है इस फिल्ड वगारा के लिए डूटी वगारा के लिए सही है वैसे ओबरूल भाइक ठीक ठाक ही है